अपना Phonepe पर Bank not available ऐसे तरह प्रॉब्लम दिखाई दे, आप अगर रिचार्ज करते वक्त या किसी भी पेमेंट सेंड करते वक्त Bank not available का ऐसे तरह कोई भी अगर प्रॉब्लम दिखाई दे तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है मैं आज के इस वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप आप सभी को दिखाने वाला हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने एक रिचार्ज करने का कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन जैसे ही मैंने यूपीआई यहाँ पर सेंड किया, लेकिन यहाँ पर दिखाई दे रहा है Bank not available. दोस्तों इस प्रॉब्लम क्यों आ रहा है हमारा Phonepe पर, मैं आज के इस वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप आप सभी को दिखाने वाला हूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, उस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। गाइस इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहाँ से आपको बैक आ जाना है। दोस्तों Phonepe से आपको बिल्कुल ही बाहर आ जाना है। दोस्तों Phonepe से अभी बाहर आ जाना है और आपको जाना है अपने फ़ोन की प्ले स्टोर पर। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको प्ले स्टोर पर जाकर आपको टाइप करना है Phonepe. दोस्तों यहाँ पर आपको लिखना है Phonepe प्ले स्टोर पर। जैसे ही Phonepe पर लिखेंगे प्ले स्टोर पर जाकर, ये लिखने के बाद अगर आपकी Phonepe ऐप अपडेट पर पड़ा है तो इसको अपडेट दे दीजिए। जैसे कि मेरा Phonepe अभी अपडेट करने के लिए कह रहा है, इसीलिए मैं इसको अपडेट दे रहा हूँ। आप भी अपने Phonepe को सबसे पहले अपडेट दे दीजिए, अभी के अभी आप अपडेट दे दीजिए। दोस्तों अपने Phonepe ऐप को अपडेट देना है। जैसे कि मेरा Phonepe ऐप बिल्कुल ही कॉम्प्लीटली अपडेट हो रहा है, आप भी अपने Phonepe को अपडेट दे देना है। और अभी Phonepe अपडेट देने के बाद मैं आपको और एक ट्रिक कह रहा हूँ, आपको अपने फ़ोन की डाटा को एक बार ऑफ कर देना है। डाटा ऑफ करके आपको ऑन करना है, डाटा ऑफ करके ऑन करना है, Phonepe को एक बार अपडेट दे देना है। ये दोनों काम करने के बाद आप अभी Phonepe पर जाइए, आपका ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। कभी-कभी सर्वर की प्रॉब्लम की वजह से यह प्रॉब्लम आता है, आपकी मोबाइल फ़ोन पर अच्छा खासा इंटरनेट नहीं रहता है, इसीलिए Phonepe पर ऐसी तरह नो इंटरनेट, ऐसी तरह Phonepe पर कोई भी प्रॉब्लम आ, आ जाता है। लेकिन इस पर आपको घबराने का कोई बात नहीं है, इस पर आपको टेंशन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। आपका Phonepe कुछ भी नहीं हुआ है, आपका इस प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगा। जब आपका इंटरनेट सही हो जाएगा, आपका इंटरनेट फास्ट हो जाएगा, आप जब अपने Phonepe को अपडेट दे देंगे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों अगर कोई भी दिक्कत हो रहा है इस वीडियो का नीचे comment करिए, मैं आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व करके दूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।